गोरखनाथ मठ और तिवारी हाता, यकीन मानिए कि पूर्वांचल के पॉलिटिक्स में, पावर पॉलिटिक्स में ये दो धुरी के तौर पर लंबे समय तक रहे। मगर आज क्या मठ जीत गया और हाता हार गया? नमस्कार, मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं Mahua Khabar. मैं इसलिए ऐसा कह रहा हूं कि एक साथ हाते से जुड़े दस ठिकानों पर छापेमारी, गोरखपुर(Gorakhpur), लखनऊ(Lucknow), नोएडा(Noida) और गुड़गांव(Gurugram) तक, लेकिन कोई आवाज नहीं, बिल्कुल खामोशी। और यह सिलसिला एक दिन में नहीं शुरू हुआ है। गंगोत्री एंटरप्राइजेस के खिलाफ 750 करोड़ के घपले घोटाले के आरोप में 2017 से ही कार्रवाई शुरू हो गई। जैसे ही योगी आदित्यनाथ सीएम बनते हैं, पुलिस पहुंच जाती है हाते पर बिना वारंट के, कुछ लोगों को गिरफ्तार भी करती है और इसके खिलाफ हरिशंकर तिवारी खुद अकेले चल पड़ते हैं डीएम आवास के बाहर धरना देने के लिए। फिर लोगों का कारवां बन जाता है और उसके बाद यह बात फैलती है कि क्या नई सरकार, योगी सरकार एंटी ब्राह्मण है। सुगबुगाहट शुरू होती है पूरे सूबे में, बात दिल्ली दरबार तक पहुंचती है और योगी धीमा हो जाते हैं। लेकिन कुछ समय बाद फिर से कोई न कोई कार्रवाई हाता के खिलाफ चलती रहती है। 2019 में कार्रवाई होती है, 2020 में, 2021 में मामला सीबीआई तक पहुंचता है, ईडी तक पहुंचता है और 2023 में निधन हो जाता है हरिशंकर तिवारी का, जो एक धुरी के तौर पर उभरे थे अपने समुदाय के साथ, अपनी जाति के की नुमाइंदगी करते हुए। और उसके बाद कार्रवाई में तेजी और आज दस ठिकानों पर छापेमारी। इसका इतिहास काफी बड़ा रहा है। अस्सी के दशक की तरफ अगर हम जाएं तो उस वक्त में दरअसल पूर्वांचल के पॉलिटिक्स में ये दो धुरी के तौर पर उभरे थे, खासतौर से गोरखपुर(Gorakhpur) में। और कहा जाता है कि वीरेंद्र शाही को कहीं न कहीं मठ का समर्थन हासिल था और ये चलता रहा। दोनों की में होड़ लगी थी कब्जे की गोरखपुर(Gorakhpur) रेलवे के ऊपर में, क्योंकि यहां से बहुत सारे ठेके निकलते थे और उसको लेकर के मारकाट मची रहती थी। कई इसके हिस्सेदार रहे हैं, कई दौर में ये लड़ाइयां चली हैं, गोलियां चली हैं, गोलियों से लोग छलनी किए गए हैं, तमाम बातें आपको पता होंगी। मगर उस दौर से लेकर और आज तक में क्या वक्त बदल गया है? क्या 2007 में, 2017 में अगर ये बात उठी कि क्या ये सरकार एंटी ब्राह्मण है, एंटी तिवारी है, तो उसको उसके बाद योगी को धीमा होना पड़ा। और आज जब इतनी बड़ी छापेमारी हो रही है तो फिर से एक बार वही दौर सामने दिखेगा क्या? या फिर अब दरअसल यूपी की सियासत में राम मंदिर के डगर पर, विकास के डगर पर अब किसी हाते की कोई जगह नहीं है, क्योंकि एक एक करके कई हाते अब तक गिराए जा चुके हैं। यह आखिरी हाथा कह लें इसको, वो भी क्या अब पूरी तरह से बुलडोज हो जाएगा और इसी के साथ राजनीति की नई पटकथा लिखी जाएगी या फिर से एक बार राजनीति उस धुरी पर लौटेगी, ये देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा। क्या अस्सी का दौर अब वापस आने की तो कोई कल्पना न कर सकता है, न करना चाहिए, न हम करेंगे। लेकिन ये जो छापेमारी है वो सिर्फ और सिर्फ 750 करोड़ के घपले घोटाले का, जो बैंकों के लोन है नहीं लौटाने का, फ्रॉड करने का है, सिर्फ बात वहीं तक है या फिर जो दो धुरी अस्सी के दशक में उभरी थी उसके बीच के टकराव और फिर राजनीति और कहीं ना कहीं कई लोग जो ये मानते हैं कि बदले की भावना भी है, ये भी काम कर रही है और उससे कहीं सियासत की चिंगारी भी पैदा होगी, क्योंकि चुनाव बहुत दूर नहीं है। या फिर अब हाते की मजबूरी या हाते के समर्थकों की मजबूरी कि जाएं तो जाएं कहां, आसरा और ठिकाना है कौन। राजनीति में जो अब त्रिकोणीय मुकाबला उत्तर प्रदेश में बनता दिख रहा है, उसमें अब जगह और कहीं बचती है या नहीं बचती है। और क्या इसी के आकलन के बाद यह कदम उठा है कि अब जो चाहे हम करें, या फिर यह कानून की जरूरत है, कानून का तकाजा है कि आखिरकार न्याय तो होना चाहिए अगर फ्रॉड हुआ है, अगर किसी दौर में गलत तरीकों से, क्योंकि आरोप तो यह भी लगे थे कि यही हाता कहीं ना कहीं राजनीति में अपराध से गठजोड़ कराने में शुरुआत की थी किसी दौर में, तो आज उस सब का अब हिसाब होना है, या फिर यह राजनीति है उस सियासत की जो दो धुरी के तौर पर उभरी थी और जिसमें कहीं ना कहीं जातीय गोलबंदी लंबे समय तक होती रही थी। क्या होगा हाते पर यह जो कार्रवाई अब शुरू हुई है और बड़े पैमाने पर लग रहा है कि निर्णायक तौर पर यह अब कार्रवाई हो रही है, जिस स्केल पर यह छापेमारी हुई है, क्या राजनीतिक बवंडर पैदा करेगा या फिर यह खामोशी रहेगी, क्योंकि राजनीति ने अपना रास्ता पूर्वांचल में अब बदल लिया है। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में? जरूर अपनी राय रखें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहिए Mahua Khabar के साथ। नमस्कार।